और हर महिला, हर पुरुष अपने आप में सुंदर होता ही है, सिर्फ और सिर्फ हमारी सोच का फर्क होता है, हमें दूसरे की नजरों से कुछ मतलब नहीं है। हम अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते हैं, बहुत कुछ हमने सोच रखा है कि हमें ये करना है, ये बनना है, हमें ऐसा दिखना है, है ना। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे मन के अंदर ये होता है कि मैं सुंदर नहीं हूँ, मैं ऐसी नहीं दिखती, मैं वैसी नहीं दिखती, मैं उसकी तरह नहीं दिखती, मतलब कि मेरे अंदर सौ कमियां हैं। ये आपके मुताबिक आप सोच रहे हो कि आपके अंदर सौ कमियां, किसी ने आपको नहीं कहा कि आपके अंदर कमी है, लेकिन आपने खुद बिठा लिया कि मैं सुंदर नहीं हूं, अब मैं लाइफ में कुछ नहीं कर सकती क्योंकि मेरा रंग रूप अच्छा नहीं है, मेरे नैन नक्श अच्छे नहीं है, तो मैं जिंदगी में कुछ नहीं कर सकती। ऐसा नहीं है दोस्तों। हाय एवरीवन, मैं Lucky Lovey Mom आपका welcome करती हूँ आपके ही चैनल में। कहिए दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब बहुत बढ़िया होंगे, खुश होंगे और हमेशा मुस्कुराते रहिए दोस्तों। दोस्तों जो मुस्कुराहट है ना, वो हमको जीने की राह दिखाती है। जो हमारी मुस्कुराहट है ना, वो हमें बहुत सारी परेशानियों से बचा लेती है। हमारे अंदर बहुत सारी जो कमियां होती है ना, उनको छुपा लेती है हमारी मुस्कुराहट। इसीलिए मुस्कुराते रहिए, फ्री की होती है, इसीलिए हमेशा बोलती हूँ मुस्कुराते रहिए। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर कि मैं सुंदर नहीं हूं और मैं सुंदर कैसे दिखूं, मैं स्मार्ट कैसे बनूं, लोग मुझे पसंद कैसे करें, मैं अपनी लाइफ में आगे कैसे बढ़ूं, क्योंकि मैं बढ़ ही नहीं सकती ना, क्योंकि मैं सुंदर नहीं हूं। बहुत सारी महिलाएं पुरुष ये सोच लेते हैं कि भाई उनका रंग रूप ऐसा नहीं है, वो दिखते अच्छे नहीं है, उनमें ये कमी है, उनमें वो कमी है, वो तो ना लाइफ में कुछ नहीं कर सकते, यानी कि हम लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। या दूसरे लोगों ने भी कहा होगा कि भाई तेरा रंग रूप ऐसा है, तू ऐसे तुम वैसे, तो तुम कुछ नहीं कर सकते हो। सबसे बड़ी बात तो यह है दोस्तों, अपनी अपनी सोच का फर्क होता है कि कुछ लोगों के लिए सुंदरता केवल रंग रूप होती है और कुछ लोगों के लिए सुंदरता इंटेलिजेंसी होती है, कॉन्फिडेंट होता है अपने काम में, जो आपका काम है, जो आप लाइफ में कर रहे हैं उसमें आप परफेक्ट हैं, है ना। तो सुंदरता की मतलब और डेफिनेशन दो चीज, दोनों चीजें अलग अलग हैं। एक तो आप अपना रंग रूप, शारीरिक रूप से आप देख लीजिए कि हाँ वो सुंदर है, लेकिन उस सुंदरता का क्या ही मतलब अगर उनको कुछ आता ना हो, वो लाइफ में कुछ करने मतलब उनका कोई एम ना हो, वो खुश ना हो, उनकी सोच खराब हो, तो आप ऐसी सुंदरता के साथ रहना चाहेंगे? क्या ऐसी सुंदरता के साथ आप टाइम स्पेंड करना चाहेंगे? और क्या सुंदरता दोस्तों, मुझे तो ये समझ में नहीं आती, एक एज के बाद में हर किसी का रंग रूप एक जैसा हो जाता है, केवल कुछ सालों का ही रहता है रंग रूप का नशा और देखने में अच्छा लगना सब चीज। और एक एज के बाद में गोरा काला सांवला नाटा सब एक ही एक ही लाइन में खड़े हो जाते हैं। तो रंग रूप को इतना महत्व मत दीजिए।
ठीक है, वैसे मैं मानती हूँ कि एक एज होती है, है ना, जिसमें कि हर महिला हर पुरुष सुंदर दिखना चाहता है, बहुत अच्छा दिखना चाहता है। और उस समय पे ना थोड़ा सा हमारी लाइफ में भी बहुत स्ट्रगल होता है, मतलब उस एज में पढ़ाई भी का प्रेशर होता है, बहुत सारी लाइफ में स्ट्रगल चल रहा होता है। और उस उस समय दिमाग में हमारे में ना ये सुंदरता का भी कीड़ा घुस गया होता है कि हम सुंदर नहीं हैं, हमसे कोई बात नहीं करेगा, हम फिर हमारा पढ़ाई में भी मन नहीं लगता। क्योंकि मैं बच्चों से बात करती रहती हूँ ना, तो पता चलता है कि क्या बच्चे सोचते हैं क्या नहीं सोचते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये मान लीजिए कि सुंदरता कुछ नहीं होती है, सुंदरता सिर्फ हमारी सोच में होती है। ठीक है, हम अपने व्यवहार को अच्छा कर लें, हम अपनी लाइफ को बेटर कर लें, हम अपने जिंदगी में आगे बढ़ना है उस काम में फोकस करें, तो जो सुंदरता है ना वो आपको, आपका वहां ध्यान ही नहीं जाएगा। आप कब इतने सुंदरता से आप कितने स्मार्ट और इंटेलिजेंट बन जाएंगे ना कि आपको आपका वहां पे बिल्कुल मतलब आप देखोगे देखोगे तक नहीं ऐसे लोगों को, आपका जो लेवल है ना वो बहुत हाई हो जाएगा। वैसे हर महिला चाहती है कि वही सुंदर दिखें, और हर महिला हर पुरुष अपने आप में सुंदर होता ही है, सिर्फ और सिर्फ हमारी सोच का फर्क होता है। हमें दूसरे की नजरों से कुछ मतलब नहीं है, क्योंकि सबकी अपनी सोच होती है, हम सबकी सोच को नहीं बदल सकते। अगर कोई हमको कहेगा कि तुम्हारी नाक ऐसी है, तुम्हारे कान ऐसे, तुम्हारी आंख अंदर है, तुम्हारे होठ इतने भारी, मतलब कुछ भी कोई बोल सकता है ना, तो क्या हम ये सब चेंज कर देंगे क्या? हाँ बताइए आप, क्या इनसे हमारी जिंदगी चलने वाली है? नहीं ना। पहले तो ये मान के चलिए कि हमारी जिंदगी में हमारी जिंदगी में किस चीज की प्रायोरिटी है, किस चीज की इंपॉर्टेंस है। क्या हम सुंदरी दिखना चाहते हैं या लाइफ में कुछ करना चाहते हैं? ठीक है, तो ये चीज पे आप फोकस कीजिए। देखिए, हम बहुत साधारण से ह्यूमन बीइंग हैं, हम बहुत साधारण सी महिला हैं। हम अपनी बात करें तो हम एक हाउसवाइफ हैं। हमारी प्रायोरिटी क्या होती है? स्वस्थ रहना, हेल्दी रहना, खुश रहना, हाँ लास्ट में हम ये कह सकते हैं कि अच्छा दिखना। ठीक है, अच्छे तो हम दिख ही सकते हैं ना, रंग रूप नैन नक्श कैसे भी हों, लेकिन हम अच्छे दिख सकते हैं, वो भी अपनी लिमिट में रह के, यानी कि जो हमारे पास संसाधन है उसमें। ऐसा नहीं है कि हम पार्लर चले जाएं, वहां पे इतना खर्चा करके आ जाएं जो कि जो कि हमारे बजट से भी बाहर है, मतलब उन चीजों पे खर्चा करना जिसका कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो उधर नहीं जाना है, कोई भी गलत रास्ता नहीं अपनाना है। सबसे पहली बात, हम सुंदर दिखना चाहते हैं। जो महिलाएं खुद से सेटिस्फाई हैं, जो महिलाएं अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती हैं, तो उनका ध्यान सुंदरता की तरफ जाता ही नहीं है, वो अपने एम में लग जाती हैं और उन्हें पता ही नहीं लगता कि सुंदरता भी कुछ चीज होती है। वो इतनी स्मार्ट हो जाती हैं, वो इतनी महारत हासिल कर लेती हैं अपने काम में कि वो बहुत आगे चली जाती हैं उन सुंदर महिलाओं से जो कि सुंदर ही रह के रह जाती हैं। ठीक है, और एक एज के बाद आपको भी पता है कि सुंदर और जो सुंदर नहीं है वो सब एक ही कैटेगरी में आके खड़े हो जाते हैं। अब वो बात अलग है कि बहुत सारा कुछ मेकअप करा के कुछ और भी जिसके पास धन दौलत है उसके हिसाब से अपने ऊपर खर्चा कर ले, भी उनके उनकी वो लाइफ स्टाइल है, वो ऐसे ही है, उनके पास एक्स्ट्रा है तो वो कहीं ना कहीं खर्चा करेंगे ही, तो वो अपने ऊपर ही खर्चा कर लेते हैं, क्योंकि उनको समझ नहीं आती है कि ये सब कुछ नहीं होता है, उनको ताउम्र समझ में नहीं आती चीजें, ठीक है। वो अपने ऊपर ही खर्चा इन चीजों पर लाखों करोड़ों पता नहीं कितने रुपए खर्च कर लेते हैं। मैं तो सुनती पढ़ती रहती हूँ ना, तो पता रहता है कि कितने खर्चा हो रहे हैं, तो मुझे तो समझ में नहीं आता कि इस चीज के ऊपर खर्चा क्यों ही करना। अगर आपके पास एक्स्ट्रा मनी है तो कहीं दान कर दीजिए, ऐसे लोगों को खाना भाई खिलाइए जिनके पास एक टाइम की रोटी नहीं होती। चलिए वो अपनी अपनी सोच है, उस पर हम बात नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले ही ये मान लीजिए कि सुंदरता होती क्या है। सुंदरता होती है दोस्तों आपकी स्माइल, सुंदरता होती है दोस्तों आपके कर्म, सुंदरता होती है दोस्तों आप क्या लाइफ में कर रहे हो, आपके कर्म ही आपकी सुंदरता है। बस ये मान लीजिए, अगर आप सच्ची में सुंदर दिखना चाहते हो, सच्ची में स्मार्ट दिखना चाहते हो, रियली में आप चाहते हो कि आपकी लोग कद्र करें, आपको देखें बार बार, तो अपने कर्म ठीक कर लीजिए। कर्म का मतलब है कि आप लाइफ में करना क्या चाह रहे हो उस पर फोकस कीजिए। आप जब कोई एम, कोई जब आप किसी एक मंजिल पे पहुंच जाओगे ना, तो लोग आपको खड़े होकर देखेंगे ऐसे करके, सुंदर भी लोग सुंदर भी देखेंगे, हर तरह के लोग देखेंगे, हाँ देखो भाई इस बंदे में दम है, ये कहाँ से कहाँ पहुंच गया, ये दिखने में ऐसा है लेकिन देखो गजब के इसके पास टैलेंट है, इसका माइंड तो इतना शार्प है ना, और उसको हर चीज की नॉलेज रहती है, कुछ भी पूछ लो इसको। तो बताइए अब किसकी वैल्यू हो रही है, सुंदरता की वैल्यू हो रही है या स्मार्ट पर्सन की वैल्यू हो रही है? तो हम क्या बनना चाहेंगे? हम स्मार्ट बनना चाहेंगे, हम ये बनना चाहेंगे कि लोग हमारी कद्र करें। तो सबसे बढ़िया बात दोस्तों यही है कि सुंदरता के पीछे ना भागो, भागना है तो स्वास्थ्य के पीछे भागो, अपनी हेल्थ के पीछे भागो, क्योंकि हेल्दी पर्सन ही सुंदर होता है, खूबसूरत होता है, ठीक है। और वैसे भी थोड़ा बहुत तो हम अपनी हेल्थ के लिए, अपनी स्किन के लिए कर ही सकते हैं। मॉर्निंग वॉक कीजिए, इवनिंग वॉक कीजिए, हेल्दी खाना खाइए, फल फ्रूट्स खाइए, है ना, सलाद वगैरह लीजिए, ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए, योगा कीजिए, खुश रहिए। तो ये सब चीजें क्या हैं, ये हमारी बॉडी को सुंदर बनाती हैं, और बाहर से सुंदर नहीं, अंदर से सुंदर बनाती हैं। बाहर की सुंदरता तो ढल जाएगी एक दिन, लेकिन जो ग्लो आपके अंदर से आएगा ना आपके फेस पे, वो कोई क्रीम नहीं ला सकती है, वो कोई पार्लर नहीं ला सकता, वो कुछ, वो कोई नहीं ला सकता आपके चेहरे पे, जो आपके अंदर से ग्लो आएगा आपके फेस पे। फिर देखिएगा सुंदर कौन है, है ना। तो कभी भी अपने आप को पीछे लेके मत चलिए, कभी भी अपने आप को ये मत सोचिए कि हाँ भाई मैं ऐसा हूँ, मैं वैसी हूँ। लोग तो, लोगों का तो काम है कहना कि भाई तुम्हारा रंग ऐसा है, तुम्हारी नाक ऐसी है, तुम्हारे होठ ऐसे हैं, तुम तो नाटी हो, तुम तो टेढ़ी हो, तुम तो ये हो, फलां ठिकाना, लोग तो बोलते ही हैं।
वहां पे जवाब नहीं देना है ऐसे लोगों को, क्योंकि हम लोगों को जवाब देने के लिए नहीं बने हैं। हमें किसी को प्रूफ नहीं करना अपने आप को, हमें खुद पे काम करना है कि हम क्या हैं। कि ये समय ना बहुत कीमती है, इन सब लफड़ों में नहीं पड़ना है अपन को। अपन को सिर्फ अपने पे फोकस करना है, अपनी गोल पे फोकस करना है। वहां पे स्माइल दीजिए। <laughs> इस, मेरी स्माइल तो ऐसी है, मैं तो बस क्या ही बताऊं आपको। पहले तो मैं बहुत ज्यादा हंसती थी, अब तो मैंने थोड़ा सा कम कर दिया, लेकिन हंसी मेरी जाती नहीं है। स्माइल दीजिए और चले जाइए, बस कि जो बोलना है उसको बोल लीजिए। कुछ लोग तो घर से निकलते ही इसीलिए हैं कि बड़ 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 करने के लिए, मतलब उनका ना ये रहता है कि उनको अपने घर में घुटन महसूस होती है। वो पूरा का उनका बस चले तो वो खा, अगर बाहर खाना बनता हो तो बाहर से ही ऑर्डर करके खाना मंगवा लें। मतलब उनको ये रहता है गॉसिप करने का, जिनको आदत पड़ जाती है ना दूसरों पे ये वो फलाना ढिकाना, तो वो जिंदगी पर यही करते रहते हैं। ना वो खुद को अच्छा करते हैं, ना वो दूसरे को अच्छा होते हुए देख सकते हैं, ना वो खुद को हैप्पी रखते हैं, ना वो दूसरे को खुश होते हुए देख सकते हैं। उन्हें सिर्फ अपनी जिंदगी में गॉसिप चाहिए, गॉसिप गॉसिप। और इससे क्या ही होने वाला है दोस्तों, यहाँ वहां की टेढ़ी मेढ़ी बातें करने से कुछ नहीं होने वाला। इसीलिए दोस्तों सुंदर बनना है तो अंदर से सुंदर बनिए, है ना। ये क्रीम पाउडर इन सब के चक्करों में मत पड़िए, खुश रहिए, योगा कीजिए, आप देखना आपके चेहरे पे कितना ग्लो आएगा और आप नेचुरली सुंदर बनेंगे। तो सुंदर हम ऐसे बन सकते हैं। सहमत हो ना मेरी बातों से? कमेंट जरूर से कीजिएगा कि क्या हम वाकई ऐसे सुंदर दिख सकते हैं। देखिए बहुत सारे लोग मेरी बातों से सहमत नहीं होंगे, उनके लिए केवल रंग रूप और नए नक्श ही सुंदर हों, तो कोई बात नहीं, अपनी अपनी सोच होती है, वो उसको सुंदर मानते हैं जो कि एक दिन वो भी ढल जाना है। मुझे ऐसा लगता है कि सुंदरता आपके दिमाग से स्टार्ट होनी चाहिए, दिल से स्टार्ट होनी चाहिए और आपकी ब्लड में एकदम पूरी बॉडी में जानी चाहिए सुंदरता, यानी कि खुशी, अच्छे विचार, है ना। तो वो जो स्माइल होती है ना, वो जो आपके चेहरे पे आती है ना, आपके अंदर से खुशी आती है, वो आपको बहुत सुंदर बना देती है। ये रंग रूप तो देखिए दोस्तों भगवान की देन होती है, ऐसा तो है नहीं कि रगड़ रगड़ के हम अपने आप को गोरा कर लें या हम वैसा कर लें। कई लोग बहुत गोरे होते हैं, वो गोरेपन से भी परेशान होते हैं कि वो धूप में निकलते हैं उनको टैनिंग हो जाती है, उनको दाग वाग हो जाते हैं। कई लोग उस चीज से भी परेशान होते हैं, कई लोग काले होते हैं तो वो अपने रंग से परेशान होते हैं। मतलब कोई खुश नहीं है अपने आप से। कोई गोरा है तो उसकी जिंदगी में बहुत सारी परेशानियां, सुंदर है तो उसकी जिंदगी में बहुत सारी परेशानियां हैं। तो ये मान के चलिए खुश कोई भी किसी से नहीं है, अपने आप से लोग यहाँ खुश नहीं है और हमको अपने से खुश रहना है, हमको अपनी अच्छाइयां बाहर निकालनी है, हमें अपने ऐसी चीजों पर फोकस नहीं करना जिनका कोई मतलब नहीं होता है। अच्छे दिखने का मतलब सिर्फ अच्छा दिखना ही रखे, यानी कि आपने साफ सुथरे कपड़े पहन लिए, पूजा पाठ कर ली, घर गृहस्थी के काम कर रहे हैं, बस आप बहुत अच्छे हो। आप ये सब करते हुए अपने घर गृहस्थी संभाल रहे हो, सफाई से रहिए, सबसे बड़ी बात है ना, सफाई से रहिए, पूजा पाठ कीजिए, अपने गृहस्थ जीवन का पालन कीजिए और अंदर से खुश रहिए, भगवान का स्मरण करिए, है ना। तो मैं तो यही कहूंगी कि सुंदरता यही है।
तो अपना जो दिमाग है ना वो मत दौड़ाओ यहाँ वहां कि भाई हम ऐसे नहीं हैं, हम वैसे हैं, हम कैसे सुंदर दिखे, हम क्या करें। कुछ अभी बहुत सारे लोग सर्च करते हैं हम सुंदर कैसे दिखें, कैसे दिखें, तो आपको उसमें मेन मोटा मोटा तो ये निकल के आएगा कि योगा कीजिए, बहुत सारा पानी पीजिए, फल फ्रूट्स खाइए, हंसिए, अच्छे ग्रुप्स में रहिए, अच्छे अच्छे दोस्त बनाइए। नहीं कि वो आपको कोई ये नहीं बताएगा कि पार्लर चले जाओ, ये कर लो वो कर लो, है ना। तो सुंदरता हमारी जो होती है नेचुरली वो अंदर की होती है। अपने माइंड को ग्रो कीजिए, अप टू डेट रहिए, क्या हो रहा है दुनिया में, क्या नहीं हो रहा, उसका उसकी नॉलेज लेके रहिए। एक नॉलेज वाला पर्सन और एक सुंदर दिखने वाला पर्सन, ठीक है, इन दोनों में से आप थोड़ी देर के लिए सुंदरता की ओर आकर्षित हो सकते हैं, लेकिन अगर आप उससे कुछ पूछेंगे वो जवाब ही नहीं दे पाया तो आप ना सीधे नॉलेज वाले बंदे के पास आके खड़े हो जाएंगे। ना तो सुंदर वाले को सुंदर सुंदर जो है ना तो उसको बात करने की तमीज है, ना उसको बोलने की तमीज है, तो आप उसके पास एक सेकंड खड़े नहीं रह सकते, बिल्कुल खड़े नहीं रह सकते। आप ना उसी के पास आओगे जो बातें अच्छी कर रहा है, जिससे आपको कुछ सीख मिल रही है, जो आपको ज्ञान की बातें बता रहा है, जिसके पास खड़े होकर आपको लग रहा है कि हाँ भाई मेरा जो टाइम है ना वो उसकी मतलब मुझे कुछ उस टाइम में सीखने को मिल रहा है, मतलब अच्छी फीलिंग आ रही है। और वही सुंदर आदमी है, सुंदर औरत है या सुंदर महिला बहुत सारा उल्टा पुल्टा बोल रही है ये वो, तो वो किसको पसंद आएगी दोस्तों। तो इसीलिए ज्यादा टेंशन नहीं लेने का है, खुश रहने का है। नेचुरल सुंदरता अपने अंदर से लाइए, खुश रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए दोस्तों। तो दूसरों की नजरों से अपने आप को मत देखिए, अपनी नजरों से खुद को देखिए, बस मैं तो यही कहूंगी। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ नई वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलती हूँ नई वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखिए और अपनों का ध्यान रखिए। और आप बहुत सुंदर हैं, अपने आप से कहते रहिए, और आप सुंदर हैं, इस चीज को मान लीजिए। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।